हेलो गाइस, मैं pardeep sharma स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, यह वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगी क्योंकि haryana gk का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक त्यौहार और मेले मैं आपके लिए लेकर आया हूं। आप सभी जानते हैं इस टॉपिक से अक्सर एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आप सभी जानते हैं कि हरियाणा ग्राम सचिव, पुलिस patwari और नहर patwari का पेपर अभी होना बाकी है। अगर आपने यह टॉपिक कवर नहीं किया है तो आप अपना एक नंबर खो दोगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की। तो दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हो त्यौहार और मेलों के बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, इस वीडियो में सिर्फ हम मेलों के बारे में देखेंगे। तो झज्जर ज़िला है, तो झज्जर ज़िले से जितने भी इम्पोर्टेंट मेले हैं तो यहाँ पर आप उन्हें देख सकते हो। और यह मेलों, मेलों का भी पार्ट वन है, तो इसमें सिर्फ हम पार्ट वन देखेंगे और इसका पार्ट टू आपको जल्द ही मिल जाएगा। तो यह मेलों वीडियो का सिर्फ पार्ट वन है। अगर बात करें झज्जर ज़िले की, तो गिनती दास का मेला, गरीब दास का मेला और भीमेश्वरी माता का मेला और दुल्हेड़ी का मेला। आपको याद रखना है कि झज्जर ज़िले में यह मेले लगते हैं। कौन कौन से? गिनती दास का मेला, गरीब दास का मेला, भीमेश्वरी माता का मेला, दुल्हेड़ी का मेला। अब सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि कई बार एग्जाम्स में इनके गांव भी पूछ लिए जाते हैं, तो आपको याद रखना है गिनती दास और गरीब दास दोनों ही मेले, दोनों ही मेले जो है झज्जर ज़िले के छुड़ानी गांव में लगते हैं। कहाँ पर? छुड़ानी गांव में लगते हैं। भीमेश्वरी माता का, भीमेश्वरी माता का मेला जो लगता है बेरी गांव में लगता है। अब सबसे इम्पोर्टेंट बात आपको यह याद रखनी है कि बेरी को मंदिरों का गांव भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? मंदिरों का गांव भी बोला जाता है। किसे? तो भीमेश्वरी, ए, बेरी गांव को। ठीक है। अगला, अगला हमारा दुल्हेड़ी। तो दुल्हेड़ी लगता है हमारा दुल्हेड़ा गांव में लगता है। तो दुल्हेड़ा गांव में दुल्हेड़ी का मेला लगता है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले ज़िले की तरफ। अगला ज़िला है हमारा सोनीपत। अब सोनीपत ज़िले को आपको किस तरह याद रखना है? सोनीपत ज़िले को आपको याद रखना है सुंदर से। किससे? सुंदर से। अब, अब आपको यहाँ पर देख सकते हो पहला मेला है बाबा बालक नगननाथ का मेला। तो आपको याद रखना है बालक कैसे होते हैं? बहुत सुंदर होते हैं, छोटे-छोटे बच्चे होते हैं, वो बहुत ही सुंदर होते हैं। सतकुंभा का मेला, अब आप सभी जानते हैं जो कुंभ का मेला है वो बारह वर्ष के बाद आता है और बहुत ही अच्छा मेला होता है, सुंदर मेला होता है, तो आपको याद हो गया होगा। बाबा शामक शाह का मेला। अब शाम को, शाम को जो शाह थे तो वो घूमने जाते थे, तो सुंदर सुंदर बन के जाते थे। तो शाम को लोग बाहर जाते हैं, मार्केट में जाते हैं, तो सुंदर सुंदर बनकर जाते हैं। तो हो सकता है कि आपको पसंद आए। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलना। तो अब बात करते हैं कि सतकुंभा का मेला कहाँ पर लगता है। सतकुंभा का मेला लगता है खेड़ी गुज्जर में, तो खेड़ी गुज्जर में लगता है। बाबा शामक शाह का मेला, तो बाबा शामक शाह का मेला लगता है खूबड़ू में। कहाँ पर? खूबड़ू में, ठीक है। आपको ये चीज़ें याद रखनी है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले ज़िले की ओर। अगला ज़िला है हमारा गुरुग्राम। गुरुग्राम से आपको याद रखना है गुरु, जो हमारे गुरु होते हैं उनके बारे में याद रखना है, ठीक है। पहला मेला, पहला मेला है हमारा पूर्ण मन, पूर्णमल का मेला। तो पूर्णमल का मेला कहाँ लगता है? गुरुग्राम में लगता है। सभी जानते हैं कि शीतला माता का मेला कहाँ पर लगता है? गुरुग्राम में लगता है। बुद्धो माता का मेला, तो बुद्धो माता का मेला किस तरह याद रखना है? जो गुरु होते हैं वो बुद्धू नहीं होते हैं। सिर्फ ये ट्रिक है, आपको ट्रिक पर जाना है। गुरु जो होते हैं वो बुद्धू नहीं होते, ठीक है। शाह चौका खोरी, तो शाह चौका खोरी का मेला कहाँ पर लगता है? गुरुग्राम में लगता है। बूढ़ी तीज का मेला, बूढ़ी तीज का मेला लगता है हमारा गुरुग्राम में। यहाँ पर तीज का मेला नहीं पूछा गया है, बूढ़ी तीज का मेला पूछा गया है। शिवजी का मेला, शिवजी का मेला लगता है गुरुग्राम में। कहाँ पर? गुरुग्राम में। अगर आपसे पूछा जाए कि शिवजी का मेला और कहाँ पर लगता है तो आपका आंसर हो जाएगा हिसार में भी। तो हिसार में शीशवाल में लगता है और यह शिवजी का मेला लगता है पुन्हाना में। तो आपको जो भी ऑप्शन मिले, जो भी एग्ज़ाम्स में यहाँ से ऑप्शन मिले तो आपको टिक कर देना है। अगर पुन्हाना ऑप्शन में है तो आप पुन्हाना पर क्लिक कर सकते हो। तो शिवजी का मेला कहाँ पर हो गया? पुन्हाना में। कहाँ पर? पुन्हाना में। बूढ़ी तीज का मेला हो गया गुरुग्राम में। शाह चौका खोरी का मेला हो गया खोरी गांव में। कौन से? खोरी गांव में। बुद्धो माता का मेला, बुद्धो माता का मेला लगता है हमारा मुकारिकपुर में, मुकारिकपुर में, मुकारिकपुर, ठीक है। तो यह हमारा लगता है बुद्धो माता का मेला मुकारिकपुर में। शीतला माता का मेला आप सभी जानते हैं कि कहाँ लगता है? गुरुग्राम में लगता है। और पूर्णमल का मेला कहाँ पर लगता है? गुरुग्राम में लगता है। उम्मीद करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आएगी। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले ज़िले की ओर। हमारा अगला ज़िला है रोहतक। रोहतक से याद रखना है आपको रोना। क्या याद रखना है? रोना, ठीक है। रोहतक से क्या याद रखना है आपको? रोना। और सिर्फ यह चीज़ किस लिए याद रखनी है आपको? मेलों के लिए याद रखनी है। शिवरात्रि का मेला, शिवरात्रि का मेला कहाँ लगता है? रोहतक में। अब जो रात को जो शिवरात्रि पे जो भांग पी के आते हैं तो वह रोने लग जाते हैं। मस्त बंदे जो होते हैं कभी भी नहीं रोते, मस्त बंदे जो होते हैं वो कभी भी नहीं रोते। तो मस्तनाथ का मेला कहाँ हो गया? रोहतक में हो गया। अब जमुना में आपका कुछ गिर जाए तो जमुना दास का मेला कहाँ पर हो गया? रोहतक में हो गया। बाबा बूढ़ा का मेला, बाबा बूढ़ा का मेला कहाँ पर लगता है? रोहतक में लगता है। जो बाबा बूढ़े हो जाते हैं वो बात बात पर रोने लग जाते हैं। जो बूढ़े बाबा हो जाते हैं तो वह बात बात पर रोने लग जाते हैं। श्याम जी का मेला, तो श्याम जी का मेला भी आपको याद रखना है, कहाँ पर लगता है? हमारे रोहतक में। कहाँ पर लगता है? रोहतक में। हुल्ला मोहल्ला का मेला, अब हल्ला हो जाता है कहीं पे, किसी मोहल्ले में हल्ला हो जाता है तो वहाँ पर रोने लग जाते हैं लोग, ठीक है। तो आपको हो सकता है कि यह ट्रिक पसंद आई होगी। अब बात करते हैं कि शिवरात्रि का मेला कहाँ पर लगता है। तो शिवरात्रि का मेला लगता है किलोई में। कहाँ पर? किलोई में। मैं बार बार क्यों रिपीट कर रहा हूँ? ताकि आपको बार बार सुनने से यह नाम याद हो जाए। तो शिवरात्रि का मेला कहाँ पर लगता है? किलोई में लगता है। मस्त से याद रखना अस्त, तो मस्त अस्त, तो अस्तल बोर में कौन सा लगता है? मस्तनाथ का मेला लगता है। जमुना दास, जमुना से याद रखना है कि जमुना में अगर कुछ गिर जाता है, मान लो आपका लोटा था तो जमुना में आप लेके गए लोटा, तो भुलोटा, तो भुलोट गांव में जमुना दास का मेला लगता है, ठीक है, आपको याद हो गया होगा। बाबा बूढ़ा का मेला, अब बूढ़े लोग क्या लेकर चलते हैं साथ में? सोटा लेकर चलते हैं। तो आपको यहाँ से याद रखना है असोदा, असोदा, ठीक है, क्या याद रखना है? असोदा, तो सोदा से बन गया सोटा। श्याम जी का मेला, श्याम जी का मेला बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो यह लगता है दुबलधन में। कहाँ पर? दुबलधन। और श्याम जी के मेले से आपको याद रखना है यह है बच्चों के मुंडन के लिए फेमस है। किसके लिए फेमस है? तो बच्चों के मुंडन के लिए यह मेला फेमस है, श्याम जी का मेला। हुल्ला मोहल्ला का मेला, तो हुल्ला मोहल्ला का मेला लगता है हमारे लाखन माजरा में। कहाँ पर? लाखन माजरा में, लाखन माजरा, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले ज़िले की ओर। अगला ज़िला है हमारा कैथल। तो कैथल ज़िले से जितने भी इंपॉर्टेंट मेले हैं यहाँ पर आप देख सकते हो। फल्गु का मेला, देहाती का मेला, पुंडरक का मेला। आप सभी जानते हैं पुंडर, पुंडरी स्थान कहाँ पर है? कैथल में है। देहाती का मेला हो गया हाथी। अब हाथी किस पे चलता है? थल पे ही चलता है। तो कैथल में आ गया थल, और हाथी कहाँ पर हो गया? देहाती में। तो हाथी कहाँ पर चलता है? थल पे। तो कैथल में हो गया मेला। फल्गु का मेला, तो फल्गु का मेला भी कहाँ हो गया? कैथल में ही हो गया, ठीक है। अब बढ़ते हैं अपने अगले ज़िले की ओर। अगला ज़िला हमारा फरीदाबाद। तो फरीदाबाद, फरीदाबाद से याद रखना है आपको ये सारे मेले। तो फरीदाबाद में देख सकते हो बलदेव का मेला लगता है, सभी जानते हैं बलदेव का मेला कहाँ पर लगता है? फरीदाबाद में। उदासनाथ, उदासनाथ का मेला कहाँ पर हो गया? फरीदाबाद में हो गया। कालका का मेला, आपको याद रखना है कि कालका का मेला पूछा गया है, ना कि कालका स्थान पूछा गया है। मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ, कालका का मेला पूछा गया है, ना कि कालका स्थान आपसे पूछा गया है। तो कालका का मेला हो जाएगा फरीदाबाद में। फुल डोर का मेला, तो फुल डोर का मेला कहाँ पर लगता है? फूल जो हम तोड़ते हैं फ्री में तोड़ते हैं, तो कहाँ पर हो गया? फुल डोर का मेला हो गया फरीदाबाद।
तो फरीदाबाद से आपको याद रखना है फ्री की चीज़ें। कनुआ का मेला, कनुआ का मेला, कनुआ का मेला कहाँ पर हो गया? फरीदाबाद में हो गया। सूरजकुंड का मेला सभी जानते हैं कि सूरजकुंड का मेला कहाँ पर लगता है? फरीदाबाद में लगता है। और कार्तिक अमावस्या का मेला, यह भी आपको याद रखना है कि कार्तिक अमावस्या का मेला कहाँ पर लगता है? तो यह लगता है हमारे फरीदाबाद में। कहाँ पर? फरीदाबाद में लगता है। अब अब बलदेव का मेला कहाँ पर लगता है? तो बल्लभगढ़ में लगता है। आपको याद रखना है कि बल्लभगढ़ में बलदेव का मेला लगता है, ठीक है। बलदेव ए, बल बलदेव का मेला लगता है बल्लभगढ़ में, ठीक है। अब फुलडोर का मेला, तो फुलडोर का मेला पूछा जाता है एग्जाम्स में कि फुलडोर का मेला किसकी याद में लगाया जाता है? तो बख्शीनाथ की, बाबा बख्शीनाथ की याद में फुलडोर का मेला फरीदाबाद में लगाया जाता है। ये चीज़ें आपको याद रखनी है, ठीक है। कनुआ का मेला, तो कनुआ का मेला लगता है गड़ोत में। कहाँ पर? गड़ोत में, गड़ोत में। ये चीज़ आपको याद रखनी है। और सभी जानते हैं कि सूरज कुंड का मेला कहाँ लगता है? फरीदाबाद में लगता है। अब इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट देख लेते हैं कि चौंतीसवां सूरजकुंड मेला 2020 में आयोजित कराया गया था। कौन सा? चौंतीसवां सूरजकुंड का मेला 2020 में आयोजित कराया गया था। अब इसके थीम स्टेट थे हिमाचल प्रदेश, इसके थीम स्टेट थी हिमाचल प्रदेश और थीम कंट्री थी उज्बेकिस्तान। उज्बेकिस्तान आपको याद रखना है, उज्बेकिस्तान। और चौंतीसवें सूरजकुंड मेले का उद्घाटन किसने किया था? तो चौंतीसवें सूरजकुंड मेले का उद्घाटन किया था हमारे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने। किन्होंने? राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने। इसकी थीम स्टेट थी हिमाचल प्रदेश, उज्बेकिस्तान इसकी थीम कंट्री थी और यह चौंतीसवें नंबर का मेला लगाया गया था। और आप सभी जानते हैं कि इस मेले की शुरुआत कब से हुई थी? उन्नीस सौ सतासी से इस मेले की शुरुआत हुई थी, ठीक है। और यह प्रतिवर्ष कब लगता है? तो एक फरवरी से पंद्रह फरवरी के बीच में यह मेला लगता है। नेक्स्ट, कार्तिक अमावस्या का मेला, तो कार्तिक अमावस्या का मेला भी कहाँ लगता है? फरीदाबाद ज़िले में लगता है। तो चलिए बढ़ते हैं अब अपने अगले ज़िले की ओर। हमारा अगला ज़िला है हिसार, हिसार ज़िला। तो हिसार ज़िले से आपको याद रखना है नवरात्रि का मेला, नवरात्रि का मेला, शिव जी का मेला। मैंने आपको बताया था एक शिव जी का मेला गुरुग्राम में भी लगता है, गुरुग्राम के पुन्हाना में। और यह शिव जी का मेला हिसार के शीशवाल में लगता है। कहाँ पर लगता है? शीशवाल में लगता है। अग्रसेन जयंती का मेला, अग्रसेन जयंती का मेला आप सभी जानते हैं कि यह कहाँ लगता है? कि अग्रोहा में लगता है। कहाँ पर? हिसार के अग्रोहा में। काली देवी का मेला, तो काली देवी, काली देवी का मेला लगता है हिसार के हांसी में। कहाँ पर? हिसार के हांसी में। अब आप मुझे सभी के सभी कमेंट करके बताइए कि हांसी की क्या चीज़ फेमस है, हरियाणा में हांसी की क्या चीज़ फेमस है। दोबारा से देख लेते हैं, नवरात्रि का मेला हिसार में लगता है। और अगर आपसे पूछा जाए कि नवरात्रि का मेला कहाँ पर लगता है, तो बनभौर में लगता है, बनभौर में, बनभौर में। हिसार में नवरात्रि का मेला बनभौर में। शिवरात्रि का मेला हो गया शीशवाल में, शीशवाल में। अग्रसेन जयंती का मेला हो गया अग्रोहा में। काली देवी का हो गया हांसी जिले में, ठीक है।
नेक्स्ट, नेक्स्ट है हमारा भिवानी जिला। भिवानी ज़िले से देख लेते हैं हमारे इम्पोर्टेंट जितने भी यहाँ पर मेले हैं, तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। मुंगीपा का मेला, बहुत बार पेपर में मुंगीपा का मेला पूछा गया है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा भिवानी। और कहाँ पर लगता है भिवानी में? रिवासा में, तो रिवासा में यह लगता है, ठीक है। तो मुंगीपा का मेला अगर आपसे पूछा जाए कि किस ज़िले में लगता है, तब आपका राइट आंसर हो जाएगा भिवानी। अगर भिवानी में कहाँ पर लगता है तो रिवासा में लगता है। देवसर का मेला, देवसर का मेला भी कहाँ पर लगता है? भिवानी में लगता है। पूर्णमासी का मेला, पूर्णमासी का मेला भी कहाँ पर लगता है? भिवानी में लगता है। बाबा खेड़े वाले का मेला, बाबा खेड़े वाले का मेला भी कहाँ पर लगता है? भिवानी में लगता है। मोती, यहाँ पे लिख लेना मोटी, मोटी माता का मेला, मोटी माता का मेला, तो मोटी माता का मेला भी कहाँ पर लगता है? भिवानी जिले में लगता है। अगला है हमारा सती का मेला, सती का मेला लगता है भिवानी में। कहाँ पर लगता है? भिवानी में लगता है। बाबा नागा का मेला, तो बाबा नागा का मेला कहाँ पर लगता है? तो बाबा नागा का मेला लगता है भिवानी में। कहाँ पर? भिवानी में लगता है। अब भिवानी से आपको याद रखना है जो लोग भाव खाते हैं, जो लोग भाव खाते हैं, ठीक है, भाव खाते हैं। अब जितने भी देव देख लो आप, देव सभी भाव खाते हैं, ठीक है। हमारी जो मासी होती है, आपको सिर्फ याद रखना है, हमारी जो मासी होती है वह भी बहुत भाव खाती है। बाबा खेड़े वाले का मेला, तो बाबा खेड़े वाले का मेला कहाँ लगता है? भिवानी में लगता है। मोटी माता का मेला, इसे आपको मोटी लिखना है, मोटी माता का मेला भी क्या है? भिवानी में लगता है। सती का मेला कहाँ पर लगता है? भिवानी में लगता है। अब भिवानी में देख लेते हैं कहाँ कहाँ पे यह मेले लगता है। अगर पूछा जाए कि बाबा खेड़े वाले का मेला, बाबा खेड़े वाले का मेला कहाँ पर लगता है? नौरंगाबाद में लगता है, नौरंगाबाद में लगता है। कौन सा? बाबा खेड़े वाले का मेला। मोटी माता का मेला, मोटी माता का मेला लगता है घनाना, घनाना में। कहाँ पर? घनाना में लगता है। सती का मेला लगता है भिवानी में, बाबा नागा का मेला लगता है हमारे भिवानी में। तो गाइज़ यह था हमारा मेलों का पार्ट वन वीडियो। अगर आपको पार्ट वन पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलना, और अगर आप इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। धन्यवाद, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।